Hello everyone, welcome to Infinity Learn by Shri Chaitanya. मैं मृत्युंजय कुमार, आपका केमिस्ट्री फैकल्टी, आज आपके साथ एक बहुत ही Important कॉन्सेप्ट जो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और कई बच्चे इस कॉन्सेप्ट से जान पहचान इनका नहीं होता है, यानी इस कॉन्सेप्ट में वो बहुत प्रॉब्लम फेस करते हैं। तो आज हम लोग सीखने जा रहे हैं hybridization of odd electron species. Okay, ये इस वाले कॉन्सेप्ट में मैंने कई बच्चों को समस्या देखते देखा है और वो कई बार इसके आंसर को रटे हुए होते हैं। तो मैं बहुत ही शॉर्ट तरीके से आपको आज ये सिखाने जा रहा हूं और कभी भी एरर नहीं होगा और ये आपके सिलेबस के लिए Important भी है। जैसे hybridization of odd electron species, देखिए आपको पता है कि वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो है या तो बॉन्ड पेयर में जाता है या तो लोन पेयर में, बट उसका हम क्या करेंगे जो सिंगल हमारा रिमेनिंग बच जाता है। तो आज इसी को हम लोग सीखने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग सीखने जा रहे हैं hybridization of odd electron species. तो मैं इसमें दो रूल पढ़ाऊंगा। पहला रूल बहुत आसान से, कभी लाइफ में भूलिएगा नहीं। जैसे हम कुछ एग्जांपल्स बताइए क्या होगा। जैसे आपके सिलेबस का पार्ट है NO2, एक ओके, ये आप किसी भी इंडिया के एग्जामिनेशन में ऑलरेडी आया हुआ है ये क्वेश्चन। NO2, अगर आप इसका टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन अगर काउंट कीजिएगा तो 5 प्लस 12 इक्वल टू 17। ओके, तो स्टेरिक नंबर अगर आप निकालने की कोशिश करेंगे तो 17 बाई 8 यानी 2 प्लस 1 odd electron. इसको कैसे हैंडल करें आपको ये समझ में नहीं आता है और जनरली बच्चों को ये पता नहीं होता है। ओके, तो इसी समस्या को आज हम लोग सॉल्व करने जा रहे हैं। जैसे कई सारे मॉलिक्यूल हैं, ऑड इलेक्ट्रॉन CH3, ये ऑर्गेनिक में आप खूब यूज करते हैं, CF3, इनको सीखेंगे, ClO2, ClO3, ये सारे क्वेश्चंस एग्जाम में आए हुए हैं। ठीक है, तो केस 1 देखते हैं। देखिएगा ध्यान से, आप सभी को पता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छे से आता है। तो लेट्स सी, अगर कोई ऐसा कंपाउंड, कोई ऐसा मॉलिक्यूल हो जिसमें जो सेंट्रल एटम है, अगर उसका ऑक्सीडेशन स्टेट या बोले उस पे जो नंबर है प्लस में होगा, मतलब अगर उससे जो कनेक्टेड एलिमेंट है वो अगर मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, उस केस में जो ऑड इलेक्ट्रॉन होगा वो hybridization में पार्टिसिपेट करेगा। Okay, so if oxidation state of central atom of central atom is positive, then odd electron will participate in hybridization. If oxidation state of central atom is negative, then odd electron will not participate in hybridization. तो मैं दोनों का एक क्लासिकल एग्जांपल देता हूं, बहुत अच्छे से सीखिएगा।
एक एग्जांपल देते हैं C S three odd electron और एक एग्जांपल देते हैं C F three odd electron. आप सभी को पता है electronegativity of fluorine is higher than carbon and electronegativity of carbon is higher than hydrogen. तो बच्चे लोग अगर हम जस्ट एक अप्रोक्सीमेशन के लिए रखें तो इसमें इस पे पॉजिटिव चार्ज होगा और इसमें यहां पर निगेटिव चार्ज होगा, तो बहुत आसान है, ठीक है। आपको प्रॉब्लम कहाँ था, ये जो सी एच थ्री है, ओके, तो अगर आप इसका स्टेरिक नंबर काउंट करेंगे बच्चे लोग तो क्या हो जाएगा। देखिए दो तरीके हैं स्टेरिक नंबर निकालने के लिए, आपने जहां भी पढ़ा होगा सीखा होगा। टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन पहले काउंट करना है, ओके, तो जिसमें हाइड्रोजन होता है या तो हाइड्रोजन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन आप वन लीजिए तो टू से डिवाइड करना होगा क्योंकि वो डुएट पूरा करता है, नहीं तो अगर आप इसका जस्ट फॉर मैथमेटिक्स हाइड्रोजन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन हम लोग सेवन लेकर चलेंगे जस्ट फॉर मैथमेटिकल कैलकुलेशन, ताकि एट से हम डिवाइड करें। तो बच्चे लोग क्या हो जाएगा, four plus seven into three, okay, तो, uh, twenty one plus four twenty five, okay, so this will become twenty five by eight, it means three plus one odd electron. तो मैंने अभी आपको पढ़ाया कि इस, इस केस में कार्बन पे नेगेटिव चार्ज है, यानी ये वाला ऑड इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट नहीं करेगा और इसका hybridization हो जाएगा sp2। ओके, स्टेरिक नंबर जब थ्री हो तो क्या होता है sp2। या आप सिंपली भी कह सकते हैं कि कार्बन में तीन हाइड्रोजन बॉन्ड तो दिख ही रहा था, इसको पार्टिसिपेट हम नहीं करेंगे। सिंपली आपका आंसर आ गया sp2। ओके, इसका स्ट्रक्चर और शेप क्या हो जाएगा, इसका स्ट्रक्चर और शेप हो जाएगा trigonal pyramidal. Any doubt? Trigonal planar, extremely sorry. Okay, यहां आते हैं, इस केस में सेम केस है, total valence electron will be four plus twenty one equal to twenty five, same case है, बट स्टेरिक नंबर क्या होगा, twenty five by eight equal to three plus one odd electron. But इस केस में क्या सिचुएशन है, यहां पे कार्बन पे पॉजिटिव है इसीलिए ये पार्टिसिपेट करेगा, स्टेरिक नंबर फोर हो जाएगा और इसका hybridization हो जाएगा sp3। ओके, और यहां पर इलेक्ट्रॉन पेयर ज्योमेट्री हो जाएगा टेट्राहेड्रल, बट शेप हो जाएगा pyramidal. I think this is very easy और इसमें आपको कोई प्रॉब्लम इसमें आपको नहीं होना चाहिए, ठीक है। I think this is clear to everyone. Now कई बार बच्चे इतना ही सीख जाते हैं और उन्हें लगता है कि ये प्रॉब्लम, ऐसे यहां पर मैं लिख देता हूं electron pair, okay, geometry, okay, आप इसको आंसर यूट्यूब पे कमेंट कीजिएगा और इसका शेप, ओके, क्या हो जाएगा दोनों के केस में। ये इजी चीज है, ये लेक्चर मैं बहुत यूनिक कमेंट पे ले रहा हूं, कंटेंट पे, ये तो आपके लिए बहुत आसान है, ठीक है। चलिए अब एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूं सी एल ओ थ्री का कैलकुलेट करने के लिए।
बहुत आराम से बनाइएगा, ठीक है। आप कहीं देखो, अगर स्ट्रक्चर आता है तब तो बहुत आसान हो जाता है, बट आपको प्रॉब्लम क्या था, सिर्फ ऑड इलेक्ट्रॉन को काउंट करना है कि नहीं। तो ClO3 अगर मैं इसका स्ट्रक्चर दे दूं तो आप तो बहुत स्मार्टली आंसर कर दोगे सर एक ऐसा है, ठीक है। तो तीन सिग्मा तो होता ही है, मैं क्या दुनिया का हर लोग पढ़ाता है, तीन सिग्मा, एक ऑड इलेक्ट्रॉन का क्या करना है नहीं पता, तो अब आप सीख गए, ठीक है। या ऐसे भी कर सकते थे, total valence electron equal to seven plus six into eight three, okay. So अठारह और सात कितना हो गया, पच्चीस, अठारह, अठारह प्लस सात क्या हो गया, पच्चीस, okay. So steric number will be twenty five by eight equal to three plus one odd electron. कितना अच्छा लग रहा है सर, ये तो बहुत इजी है सर। क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होती है और इस पे प्लस चार्ज होगा, ओके। मैं एक जस्ट अप्रोक्सीमेशन सीखने के लिए तो आप कह दोगे सर ये पार्टिसिपेट करेगा और ये चार हो जाएगा और इसका hybridization सर sp3 हो जाएगा। कितना अच्छा आपने बोला। और बाकी तो आप स्मार्ट हैं ही, ज्योमेट्री कह दोगे कि टेट्राहेड्रल है और शेप क्या हो जाएगा, ट्राइगोनल पिरामिडल, सबको पता है ये। तो इसी तरह से एक आंसर जरा मुझे दीजिए ClO2 का, ओके। बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है ये, ठीक है। मैं बार बार दोनों चीज बता रहा हूं, अगर स्ट्रक्चर दिया हुआ है तो दुनिया का सबसे आसान काम है, इतना कैलकुलेशन की जरूरत नहीं है। तीन सिग्मा पाई की वैल्यू hybridization में आप जानते हो, सिर्फ इसको काउंट करना है, तो ये यहां पर पार्टिसिपेट करेगा। इस केस में देखते हैं, स्ट्रक्चर अगर ना भी दूं तो आप अच्छे स्टूडेंट हैं। Seven plus twelve equal to seventeen, steric number equal to उन्नीस, sorry nineteen, so nineteen by eight equal to two plus three electron होगा बच्चे लोग। इसको लिख सकते हैं two plus one lone pair plus one odd electron. यहां पे कंडीशन कुछ अलग आ गया, ठीक है। तो बच्चे लोग आप बताइए, तो अब यहीं पे बहुत अच्छे अच्छे बच्चे गलती किए हैं। वो क्या करते हैं सर इस पे प्लस है तो क्या करेंगे, दो और तीन बचपन से सीखा है, दो सिग्मा और एक लोन पेयर तो पार्टिसिपेट करेगा और इस केस में ये भी करेगा, तो आप हो गए गलत। इसीलिए रूल पूरा पढ़ना चाहिए, अधूरा नहीं। तो अब आपको रूल नंबर टू दिखा रहा हूं। रूल नंबर टू क्या है, अगर, अगर सेंट्रल एटम का चार्ज पॉजिटिव हो बट उसके बावजूद ऑड इलेक्ट्रॉन के साथ साथ उस पर कोई लोन पेयर भी हो, जैसे कोई सेंट्रल एटम है मान लो, इस पे ऑड इलेक्ट्रॉन है बट पॉजिटिव चार्ज होने के बावजूद अगर एक लोन पेयर भी है तो ये ऑड इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट नहीं करेगा। ये बहुत मजेदार चीज है। तो let's see, if lone pair is present with odd electron on central atom, then odd electron will not participate in hybridization irrespective of oxidation state of central atom. Okay, और बच्चे लोग इसीलिए आपका इसमें odd electron participate नहीं करेगा और इसका hybridization क्या हो जाएगा, sp2।
क्या हो जाएगा? sp2। मजा आया? इसका स्टेरिक नंबर हम क्या लेंगे? तीन। ठीक है, इसको हम पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। ठीक है, आई होप आपको डाउट नहीं हुआ होगा इसमें, और इसीलिए मैं कुछ होमवर्क देता हूं जो आपके सिलेबस का पार्ट है। आप एक NO2 का निकालिएगा, आपके मेड-, मेडिकल हो, इंजीनियरिंग हो, कोई भी एग्जाम हो, सबसे ज्यादा एक क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है, टोटल कंडीशन अप्लाई कीजिए और एंजॉय कीजिए। आई होप ये कॉन्सेप्ट आपके, आ, अंडरस्टैंडिंग को और आपके एग्जाम में मार्क्स दोनों को बहुत इन्हांस करेगा और आप इसको बहुत आपको पसंद भी आया होगा। तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और जो होमवर्क दिया उसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना भी मत भूलिएगा। See you in the next discussion, bye.